नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम चर्चा करने वाले हैं, काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक मुझे ये लगा है कि महाराष्ट्र के विधानसभा में 12 विधायकों को, BJP के 12 विधायक हैं, ये अपोजिशन है, ठीक है, वहां पे तो BJP के 12 विधायकों को एक साल का सस्पेंशन ऑर्डर पकड़ा दिया कि आप जाइए, आप एक साल तक विधानसभा में एंटर नहीं कर सकते। तो ये बात बोली गई यहाँ पे। तो यहाँ पर जो 12 विधायक हैं वो Supreme Court के पास गए कि देखिए जी हमारे साथ ऐसा किया गया, हमें एक साल का सस्पेंशन हमें पकड़ा दिया गया। तो Supreme Court ने इंटरफेयर कर लिया। तो क्या Supreme Court इंटरफेयर कर सकता है या फिर कहीं कि कोई इंटरफेयर कर सकता है कि विधानसभा के कार्य के अंदर क्या उसकी जांच कर सकता है? तो ये वाली जो मुद्दा है ना काफी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि एक तरफ आर्टिकल बोलते हैं कि नहीं, कोर्ट जो है वो विधानसभा के कार्य के अंदर इंटरफेयर या फिर जांच नहीं कर सकते, और यहां पर Supreme Court ने क्या कहते हुए इंटरफेयर किया इस चीज को भी जानने वाले हैं। तो काफी सारे इंटरेस्टिंग आर्टिकल आपके सामने आज इस वीडियो में आने वाले हैं। तो एक बहुत बढ़िया मुझे मुद्दा लगा तो आप सब आप लोगों के लिए लेकर आया हूं मैं। और हाँ, इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों को स्टार्टिंग बता देता हूँ कि पीडीएफ मिल जाएगी, कहाँ पर मिलेगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहां पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, तो लिखने की जरूरत नहीं है, बस आप मतलब आराम से सुनिए। तो हाल ही में महाराष्ट्र के 12 विधायकों को जब कहा गया कि आपका निलंबन कर दिया गया है, आप जाइए, आपका सस्पेंशन हम करते हैं, तो अध्यक्ष ने करा, अध्यक्ष ने किया था। तो ये 12 विधायक जो थे वो इसके खिलाफ कहाँ गए, Supreme Court में गए। तो Supreme Court में जब गए तो Supreme Court ने कहा कि देखिए जी ये गलत है, आपने जो किया वो संवैधानिक दृष्टि मतलब कि संवैधानिक है ही नहीं, असंवैधानिक है। तो असंवैधानिक कहते हुए इसको मतलब रद्द कर दिया। अब कितने दिन का सस्पेंशन हम कर सकते हैं, मतलब हम क्या, जो विधानसभा है या जो संसद है वो कितने टाइम के लिए, जैसे संसद में एमपी का और विधानसभा में किसका, एमएलए का, तो कितने टाइम के लिए इनको इनका सस्पेंशन किया जा सकता है। तो ये सब चीजें हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो Supreme Court ने तो कहा कि नहीं, आप ये नहीं कर सकते, आपने एक साल का जो सस्पेंशन किया है वो असंवैधानिक है, और असंवैधानिक जिस कारण से इन्होंने कहा वो काफी इंटरेस्टिंग है, बहुत बढ़िया एक वाजिब पॉइंट है वहां पे हम कह सकते हैं कि। चलिए अब थोड़ा बहुत आपको बैकग्राउंड बता देते हैं कि हुआ क्या था। एक्चुअल में जो विधायक जो थे, 12 विधायक तो थे BJP के थे, तो इन्होंने कहा कि देखिए हमें ओबीसी के बारे में आप डेटा को ना डिस्क्लोज करिए, बताइए कि ओबीसी के डेटा बाहर निकालिए उनको। तो इसको लेकर वहां पर कहा गया कि इन्होंने बहुत ज्यादा दुर्व्यवहार किया, जिसके करके इनको सस्पेंड कर, सस्पेंड कर दिया गया, निलंबित कर दिया गया। अब यहाँ पर देखो सस्पेंशन को भी चुनौती दे सकते हैं, ऐसा नहीं कि हर कोई भी सस्पेंशन कर रहा है, डिसऑर्डर कर रहा है तो वहां पर जाकर वो Supreme Court का दरवाजा खटखटा ले, तो ऐसा नहीं है कि सस्पेंशन का आप चुनौती Supreme Court में या हाई कोर्ट में एक इस तरीके के दे सकते हैं कि क्या वो सही दृष्टि से किया गया है। अगर आपको नहीं लगता है तब जाकर आप Supreme Court का या हाई कोर्ट या कोर्ट में जाकर उसके खिलाफ याचिका दे सकते हैं, या फिर कह सकते हैं कि ये जो सस्पेंशन है वो मतलब कि खराब है, वो सही ढंग से नहीं किया गया है।
तो 12 विधायकों ने कहा देखिए हमें तो बोलने का मौका ही नहीं दिया गया। संवैधानिक जो संविधान में जो कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल ट्वेंटी आर्टिकल 14 है जो कहता है ना equal before law, equality before law, तो वो तो एक उस जो आर्टिकल 14 है उसका उल्लंघन किया गया। देखिए आर्टिकल की बात आ जाती है ना, जो फंडामेंटल राइट हमारे, जैसे फंडामेंटल राइट की बात आती है तो सबसे बड़ा रक्षक है फंडामेंटल राइट का Supreme Court, वहां पर इंटरफेयर होगा ही होगा, या वहां पर करना ही पड़ेगा, Supreme Court का हस्तक्षेप तो वहां पर होगा ही, हंड्रेड परसेंट होगा। तो इन्होंने कहा कि देखिए हमारे आर्टिकल 14 का तो उल्लंघन किया ही गया है, क्योंकि हमें बोलने का अधिकार नहीं दिया गया, हमें कानून के समक्ष समझा नहीं गया, तो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन इन्होंने बोला। खैर अभी बात करेंगे कि कोर्ट ने क्या बात बोली है। अभी थोड़ा बहुत विधानसभा के बारे में जान लेते हैं। महाराष्ट्र की विधानसभा में एक नियम चलता है 53, उस 53 में यह बात बोली गई कि भाई जो अध्यक्ष हैं विधानसभा के, अगर उनको ऐसा लगता है कि कोई सदस्य डिसऑर्डर कर रहा है, मतलब कि काम से ढंग से चलने नहीं दे रहा, उसके व्यवहार बहुत खराब है, तो वहां पर जो विधान जो अध्यक्ष हैं वो कहेंगे कि भाई आप छुट्टी ले लीजिए। छुट्टी का मतलब है कि आप जाइए यहाँ से, आपको बैठने की जरूरत नहीं है। तो वहां पर जो सदस्य है वो उस दिन की, मतलब समझिए एक पूरे दिन की पहले दिन बैठक चल रही है, तो आधे दिन रहा, आधे दिन में अध्यक्ष साहब को ऐसा लगा कि ये जो व्यक्ति है वो माहौल खराब कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि आप जाइए, तो आधे दिन के लिए वो अनुपस्थित रहेंगे वहां पे। या फिर ऐसी कोई व्यवस्था दोबारा से ऐसी कोई चीज वो उपस्थित होती है, मतलब कि ऐसा व्यवहार दोबारा किया जाता है, तो वहां पर जो अध्यक्ष हैं वो ये कहेंगे कि जितने टाइम के लिए सत्र चल रहा होगा, जितने टाइम के लिए, मतलब कि कुछ दिनों के लिए सत्र चल रहा था, माने मैं एग्जांपल कहता हूं कि दस दिन के लिए, मतलब दस दिन का टाइम बचा हुआ था सत्र को खत्म होने में, तो यहाँ पर वो यहाँ जो अध्यक्ष हैं वो कहेंगे कि दस दिन के लिए तो नहीं, इससे कम के लिए उनको छुट्टी देने के लिए कह देंगे कि आप इतने टाइम के लिए, मतलब आप अवकाश पे रहिए, दस के लिए नहीं कह सकते, ध्यान रखना जितने टाइम बचा हुआ है उसका नहीं, उससे कम करना पड़ता है यहाँ पे। अभी बताऊंगा आप लोगों को। अब यहां पर महाराष्ट्र विधानसभा के थोड़े और तर्क सुन लीजिए। आर्टिकल 212 बहुत इंपॉर्टेंट है, 212 आर्टिकल, 212 आर्टिकल जो है विधानसभा को पावर ये देता है कि आपने जो कार्य किया, आपने जो कार्य किया उस कार्य की जांच कोई भी कोर्ट कर नहीं सकता, कोई जांच नहीं कर सकता, उनके पास पावर ही नहीं है। देखिए कितना इंपॉर्टेंट है कि किसी विधानसभा के अंदर कोई कार्य किया जा रहा है, उसको कार्रवाई की, उसके ऊपर जांच मतलब कि कर ही नहीं सकते, कोर्ट के पास पावर ही नहीं है, और बावजूद इसके कि सस्पेंशन किया गया है बारह विधायकों का और यहां पर कोर्ट वहां पर इंटरफेयर कर रहा है। वहीं 212 का क्लोज वन ये कहता है कि राज्य के विधानमंडल, मतलब कि यहां पर आपने भी कोई भी कार्रवाई की उसकी लीगलिटी कितनी है उसके ऊपर भी सवाल नहीं उठाया जा सकता। एक तो आपके पास पावर इतना है कि भी सुप्रीम, मतलब कि कोई कोर्ट जो उसके अंदर इंटरफेयर नहीं कर सकता, आपने कोई काम किया उसकी लीगलिटी के ऊपर भी सवाल नहीं उठाया जा सकता। एक आर्टिकल 104 मतलब कि 194 ये बोल रहा है कि कुछ पावर्स दी हैं सदन को, जो राज्य के सदन के पास पावर है, कुछ प्रिविलेजेस हैं, कुछ विशेषाधिकार हैं, अगर उन विशेषाधिकारों का उल्लंघन करता है कोई सदस्य तो यहाँ पर अध्यक्ष महोदय जी हैं वो कहेंगे कि जाइए आपकी छुट्टी हम करते हैं। तो यहाँ पर इस 194 के तहत भी वो निकाल सकते हैं। देखिए अकेला जो विधानसभा का जो नियम 53 है उसके माध्यम से नहीं, यहाँ पर संविधान में भी ये बात बोली गई है कि हाँ सस्पेंशन किया जा सकता है। तो ये बात होगी जो महाराष्ट्र की विधानसभा ने जो तर्क दी है। अब थोड़ा Supreme Court की बात सुन लेते हैं कि Supreme Court ने क्या बात बोली है। देखिए सर्वोच्च न्यायालय के पास गए तो सर्वोच्च न्यायालय ने यहाँ पर बोला कि आपने तो सबसे पहले संविधान की मूल संरचना का ही उल्लंघन कर दिया। अभी बताऊंगा बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का ही आपने उल्लंघन कर डाला। वो कैसे कर डाला, देखिए आर्टिकल 190 का क्लोज 4 कहता है। अभी देखिए कितना इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। यहाँ पर क्या बोला, 194 के तहत बोला कि विशेषाधिकार का उल्लंघन होता है तो अध्यक्ष जो है वो अध्यक्ष महोदय बाहर का रास्ता दिखा सकते हैं सदस्य को। यहीं पर ये बोली बात बोली जा रही है 190 के क्लोज 4 के अंदर ये बात बोली गई, उन 190 के क्लोज 4 में ये बात बोली गई। अगर किसी राज्य में कोई विधानसभा चल रही है, विधानमंडल चल रहा है और उस विधानमंडल में कोई कोई सदस्य 60 दिन की 60 दिनों की अवधि, मतलब कि 60 दिनों तक लगातार बिना अनुमति के छुट्टी पे चल रहे हैं, तो वहां पर अध्यक्ष के पास मतलब ये पावर होती है कि आप यहां पर उनकी सीट को खाली कर सकते हैं, खाली घोषित कर सकते हैं, क्योंकि भाई वो आ ही नहीं रहे 60 दिन से, यहां पर कोई बैठा ही नहीं है, तो यहां पर ये खाली करते हैं। मतलब जो कोई एमएलए थे वहां पर, एमएलए चुनकर आए हुए थे, 60 दिन तक ये अनुपस्थित रहे, विधानसभा चल रही थी, सत्र चल रहा था, ये नहीं आए, तो यहां पर अध्यक्ष ने कहा कि आप जाइए, आप आराम ही कर लीजिए, हम ये जो जगह है आपकी यहां पर हम खाली कर रहे हैं, यानी ये जो सीट है वो खाली कर दी, वैकेंसी आ गई यहां पर। अब जब वैकेंसी आ जाती है तो ऐसा समझो कि the representation of people act 1950, 1951 का सेक्शन 151 के ए के तहत ये बात बोली गई कि आपने जो जगह खाली की ना उसे भरिए आप, मतलब आपने एमएलए तो हटा दिया वहां से, एक विधायक तो हटा दिया वहां से, लेकिन अब उसको भरने की बारी है, तो एक उपचुनाव होगा और वो उपचुनाव है वो छह महीने के अंदर करवाना पड़ेगा। देखिए कितनी बढ़िया चीज है, छह महीने के अंदर करवाना पड़ेगा। 190 के तहत बोले कि 60 दिन तक नहीं आए, 60 दिन तक नहीं आए तब जाके उनकी छुट्टी करनी पड़ेगी, उनको सस्पेंशन वहां पर माना जाएगा। आप जो सीट है वहां पर कह सकते हैं कि वो खाली हो गई है। और अब जो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 151 के क्लोज ए में यह बात बोली गई है कि आपने जो सीट खाली की है उसको छह महीने के अंदर तुम भरिए, तो ये बात हुई, ये संविधान के अंदर बात बोली गई है। अब कितने दिन की छुट्टी कर दी एक जरा सोचिए, जो महाराष्ट्र ने महाराष्ट्र ने कर दी एक साल की। अरे भाई साहब एक चीज देखिए, संविधान बोल रहा है कि आप छह महीने से ऊपर तो जा ही नहीं सकते, छह महीने के अंदर तो आपको वो जगह भरनी पड़ेगी, समझ रहे हो, छह महीने के अंदर तो आपको जगह भरनी पड़ेगी। आपने तो उनका निलंबन आप छह साल का लेकर रहे हो, तो आप इसी चीज का उल्लंघन कर दिया आपने एक तरीके से। तो Supreme Court ने ये बात समझाई प्यार से कि देखिए ऐसा नहीं हो सकता। आगे चलते हैं। दूसरी बात ये बोली कि आपने जो एक साल का जो निलंबन किया है वो एक आपने यहां पर देखा जाए तो पूरे निर्वाचन मंडल को दंडित कर डाला। भाई लोगों ने अपना एक विधायक चुन के सदन के अंदर भेजा होगा, भाई इन लोगों की आवाज जो है वो विधायक जाप जो है वो सदन में उठाएंगे, आपने तो इनको ही हटा दिया। अब यहाँ पर जो निर्वाचन मंडल है, यहाँ पर जो ये लोग हैं अपनी आवाज कहाँ तक सदन में पहुंचाएंगे? तो आपने यहाँ पर पूरे निर्वाचन निर्वाचन क्षेत्र को ही दंडित दंडित कर डाला। दूसरी चीज यहाँ पर आती है कि क्या सर्वोच्च न्यायालय हस्तक्षेप कर सकते हैं? भाई हस्तक्षेप कर सकते हैं अगर वो असंवैधानिक हुआ, अगर वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम हुआ, जैसे अभी अनकॉन्स्टिट्यूशनली तो है, आप यहाँ पर एक पूरे के पूरे निर्वाचन क्षेत्र को दंडित कर रहे हैं, जहां पर एक तरफ आर्टिकल बोल रहे हैं कि आप छह महीने से अधिक जगह खाली नहीं रख सकते, तो आप वहां पर एक साल का सस्पेंशन कर रहे हो, तो ये नहीं हो सकता। तो इस करके Supreme Court ने कहा कि देखिए ये सस्पेंशन जो है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। क्लियर? तो I hope so आप लोगों को ये चीजें समझ में आई होगी। थोड़ा बहुत हम आ, संसद के सदस्यों के निलंबन के प्रावधान के बारे में पढ़ लेते हैं कि कैसे कैसे होता है। देखिए ऊपर और नीचे दोनों बात सेम लिखी गई है, तो यहाँ पर ये बात बोलेगी कि रूल तीन सौ तिहत्तर, तीन सौ चौहत्तर, तीन सौ चौहत्तर का ए, वहां पर rule of procedure of and conduct of business जो लोकसभा में काम होता है, तो वहां पर ये पावर होती है लोकसभा के अध्यक्ष के पास कि आ, कि अगर वहां पर कोई सदस्य कोई डिसऑर्डर कर रहा है, आ, मतलब एक तरीके से शरारती हो गए हैं, तो शरारती हो गए हैं तो उनको भैया बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है। तो यहाँ पर मैक्सिमम सस्पेंशन, सच्ची मैंने आपको बताया नहीं, मैक्सिमम सस्पेंशन 59 डेज का कर सकते हैं। Supreme Court ने बात बोली कि आप 59 डेज का सस्पेंशन कर सकते हो मैक्सिमम, जब 70 चल रहा हो, ठीक है, 70 चल रहा हो। अब 59 का क्यों? देखिए 60 का करते ही तो वही बात होगी ना, अध्यक्ष के पास पावर आ जाएगी कि भैया आपने 60 दिन, 60 दिन तक तो आप आए ही नहीं थे, तो हमने आपकी जगह खाली कर दी। भाई आप उनको मौका नहीं दोगे तो वो कहां से आएंगे, अगर आप उनको 60 दिन का कर देंगे तो। तो यहाँ पर 59 डेज का करिए ताकि अगले दिन वो यहाँ पर आ पाए और आपके पास वो मौका ना बचे। तो मैक्सिमम सस्पेंशन कितना हो सकता है कि 5 कंसेक्यूटिव सिटिंग्स, लगातार 5 सत्र, मतलब कि 5 सिटिंग के दौरान उनका कर सकते हैं, या फिर जितना टाइम बचा हुआ है उतने टाइम के लिए आप कर सकते हैं, लेकिन जो कम होगा उसके लिए ध्यान रखना है। 59 डेज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ पे। दूसरी बात, यही जो काम है वो राज्यसभा के रूल 255 और 256 के तहत ये चीजें की जा सकती हैं, सेम ये चीजें लागू होती हैं। क्लियर? I hope so आप लोगों को ये चीजें समझ में आ गई होंगी। काफी इंटरेस्टिंग मुद्दा था, मुझे लगा कि आपको काफी सारे आर्टिकल इसमें जानने को मिल जाएंगे, क्योंकि करंट में जो चीजें आ रही होती है ना उससे आपकी एक रिवीजन भी हो जाती है कि हाँ क्या चल रहे हैं, द रिप्रेजेंटेशन ऑफ एक्ट 1951 क्या है, उसका सेक्शन 151 का क्लोज ए क्या है, तो बहुत सारी चीजें आपके सामने क्लियर होंगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छे से समझ आई हुई समझ आई होगी। तो लाइक कर दीजिए, लाइक तो बनता है ना, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और ज़्यादा ही कुछ पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए चैनल को भी एज वेल एज वीडियो को भी। और आपको फिर से बता दूं कि पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.